So hello everyone, JSSC GURUKUL आप सभी को जोहार अभिनंदन व्यक्त करता है। इस प्रकार Gumla Chowkidar भर्ती एडमिट कार्ड से रिलेटेड कुछ यहाँ पे अपडेट देखने को मिल रहा है। गुमला जिला से ही एक कैंडिडेट से मेरी बात हुई थी, तो वह कैंडिडेट जो बता रहा था कि एडमिट कार्ड जो आप लोग का है वो चार जनवरी को आने वाला है। वैसे तो एडमिट कार्ड जब आएगा तो उसका तो नोटिस आप लोगों तक पहुंचा ही दिया जाएगा, बट आप लोगों के लिए ये सेशन क्यों बनाया जा रहा है ताकि यहाँ पे सभी कैंडिडेट को ये जानकारी प्राप्त हो सके कि क्या वो जो कैंडिडेट था वो सही में बता रहा है। तो इस सेशन के माध्यम से मैं आप लोगों को बस यही बताने का प्रयास कर रहा हूँ कि जो भी गुमला ज़िले से संबंधित रखते हैं और ये इस वैकेंसी को आपने इस फॉर्म को अप्लाई किया है, आप जाहिर सी इस वीडियो को देख रहे हैं तो जाहिर सी बात है आप लोगों ने फॉर्म को अप्लाई किया है। तो जो भी कैंडिडेट गुमला जो डीसी कार्यालय है, उपायुक्त कार्यालय, उसके अगल-बगल या फिर आप सक्षम है उस कार्यालय पर जा कर के जाना सक्षम यदि आप हो सकते हैं तो आप, आप लोग आज क्या कीजिएगा, आज अभी ही आप लोग निकल जाइए डीसी कार्यालय, गुमला डीसी कार्यालय, उपायुक्त कार्यालय, और वहाँ से कंफर्मेशन आप लोग को पता चल जाएगा कि क्या वाकई में कल एडमिट कार्ड जारी होने वाला है। वह कैंडिडेट बता रहा था कि ऑफिशियल नोटिस तो नहीं आया है, बट जो डीसी कार्यालय में जो अधिकारी बैठे रहते हैं, पदाधिकारी बैठे रहते हैं, वो अधिकारी बता रहे थे कि चार जनवरी को Gumla Chowkidar का एडमिट कार्ड आएगा। तो वो इस प्रकार वो कैंडिडेट इस प्रकार से बातें हुई कि वो बता रहे थे कि ऑफिशियल तो नहीं जारी हुआ है, बट वहाँ का अधिकारी है वो बता रहा था कि चार जनवरी को एडमिट कार्ड आएगा। चलिए ये तो ठीक है, इतना तो भी इन्फॉर्मेशन मिल गया, वो समझिए कि बहुत ही बड़ा हम लोग का इन्फॉर्मेशन मिल गया। जैसे कोई भी बड़ा सबूत होता है उसके पीछे थोड़ा सा भी क्लू मिल जाता है तो वही हमारे लिए बहुत ही काफ़ी है। तो उसी कैंडिडेट के माध्यम से मैं आप सभी को ये बताना चाहता हूँ कि जो भी कैंडिडेट यदि सक्षम है डीसी कार्यालय जाकर, तो वहाँ पे आज आप लोग निकल जाइए और वहाँ पे जा कर के आप लोग पता कीजिए क्या वाकई में कल एडमिट कार्ड जारी होगा। वैसे तो कुछ दिन पहले नोटिस जो आप लोगों को दिया गया था उसमें तो बताया गया था कि दो तीन दिन एडमिट कार्ड आने से पहले रिजेक्शन लिस्ट ये सब भी जारी होंगे, बट यहाँ पे सुनने को मिल रहा है कि डायरेक्ट एडमिट कार्ड ही आप लोग का जारी होगा। तो हंड्रेड परसेंट कन्फर्मेशन के लिए आप लोग को क्या करना है, इनमें से जो भी वीडियो देख रहे हैं यदि आप अगल-बगल में रहते हैं तो आज वहाँ पे आप जा कर के पता कीजिए कि जो Gumla Chowkidar की भर्ती आई हुई थी क्या उसका एडमिट कार्ड आने वाला है, और आएगा तो किस माध्यम से आएगा, ऑनलाइन आएगा या फिर क्या आएगा। कुछ दिन पहले नोटिस आया था, उसमें तो ऑनलाइन माध्यम बताया गया था कि एडमिट कार्ड ऑनलाइन जारी होगा, बट यहाँ पे आप लोग को जाइएगा तो पूरा कंफर्मेशन ही कर लेना है कि कब एडमिट कार्ड जारी होगा और किस मोड पर एडमिट कार्ड जारी किए जाएंगे, ऑफलाइन मोड पर या फिर ऑनलाइन मोड पर हम लोग एडमिट कार्ड है जो कि वह जारी किया जाएगा।
और यह इसलिए इन्फॉर्मेशन आप लोग को बताया जा रहा है क्योंकि यदि वो हो सकता है सच्चा निकल जाए, वो जो जानकारी है वो सच्चाई निकल जाए और आप लोग को पता ही नहीं चले कि एडमिट कार्ड कब आल आया है कि नहीं आया है। तो इस कंडीशन के इसी चलते मैं आप लोग को ये इन्फॉर्मेशन पहुंचा दे रहा हूं ताकि आप लोग को भी ये जानकारी प्राप्त हो कि वो कैंडिडेट जो बता रहा था वो सही है या फिर क्या है। मान लिया जाए एक मिनट के लिए हम लोग मान लिया जाए कि वो सही साबित हो जाए तो फिर हम लोग क्या कर सकते हैं। तो इसी कारण से आप लोगों तक इन्फॉर्मेशन ये पहुंचा दिया जा रहा है। बाकी यदि इसके रिगार्डिंग एडमिट कार्ड से रिलेटेड कुछ नोटिस आ जाता है, ऑफिशियल नोटिस, तो मैं आप लोग को स्वयं इसी प्रकार वीडियो बना करके वो अपडेट दे दूंगा। बट आपकी ये भूमिका है कि आप यदि अगल बगल में या फिर वहाँ पे सक्षम है जाने के लिए तो आप निश्चिंत है जो कि वहाँ कर जा कर के आप हंड्रेड परसेंट कन्फर्मेशन कीजिए और वो कन्फर्मेशन करने के बाद ज़रूर आप हमसे कांटेक्ट करें ताकि आपके द्वारा जो दिया गया इन्फॉर्मेशन है वो सभी कैंडिडेट तक यह इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। तो।